ओम नमः शिवाय। अक्सर मेरे पास क्वेरीज आती हैं जिसमें कि लोग बड़े हताश होते हैं, बड़े परेशान होते हैं कि गुरुजी क्या करें क्या ना करें। तो इस असमंजस को दूर करने के लिए लो एक और फ़ोन आ गया, कितनों का दुखड़ा दूर करूं मैं। हेलो, हाँ जी।
मैं विद्या का काम बोल रही हूँ।
बोलिए।
हाँ, वो जो वीडियो मैंने देखा वो मारक मंत्र क्या रियल में काम करता है?
जी, रियल में काम करता है। मतलब क्या लगता है आपको मैं वहाँ पर क्यों रखूँगा उसको?
हाँ वो तो सही है, पर कई फेक रहता है ना, तो
क्या रहते हैं?
फेक टाइप से रहता है ना, कोई भी वीडियो बना दे।
वो क्या होता है?
हाँ मतलब ऐसे ही कुछ काम करता नहीं, फिर ऐसे ही बोल देते हैं, ऐसा टाइप से रहता है, तो पता कर।
हाँ देखो, मैं मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं तुम्हें बताता हूँ।
हाँ।
तुम चाहे आसमान को ज़मीन पर ले आओ, तुमसे मंत्र लगेंगे ही नहीं। समझ में आई? इन चीज़ों से दूर हो जाओ, तुम तुम्हारे बस का नहीं है ये चीज़ें, तुमसे ना हो पाएंगे।
मेरे से नहीं होगा
जी।
तो ये मैं करूँ कि नहीं करूँ?
जब मैंने कह ही दिया तुमसे नहीं होगा तो क्या मतलब, तुम सन की सुन के तो नहीं हो तुम?
नहीं आप बताओ ना, मैं करूंगी। नहीं आप बताओ ना, मैं करूंगी। करने के लिए ही कॉल किया है।
पागल हो क्या तुम? एज एज क्या है तुम्हारी?
तेईस साल।
तो ये तुमसे ना हो पाएगा, इनको मत छुओ, ये चीज़ें तुम्हारे लिए नहीं बनी। तो देखिए कैसे कैसे कस्टमर आते हैं जो कहते हैं कि फेक है, ये है, वो है। अरे भैया, एक पत्थर तबीयत से उछालो तो सही, जब तक समुंदर में जाकर नहीं देखोगे कि कितना गहरा है, कैसे पता लगेगा कितना गहरा है। अब सबसे पहली बात तो मारण, देखिए जिस कर्म को नहीं करना चाहिए उसी को लोग पूछते हैं। मारण, विद्वेषण, उच्चाटन। अरे भैया vashikaran भी है, प्यार बांटो, प्यार फैलाओ चार, चारों तरफ। लेकिन यहाँ पर मोस्टली जो लोग हैं वो मारण के लिए आते हैं। क्या मिल जाएगा किसी को मार के? ऐसा भी क्या हो गया कि आप किसी को मारना चाहते हैं? इतना द्वेष, इतना पागलपन, ये अच्छा नहीं होता, क्योंकि मनाही है मारण की। और जब ये छोटे-छोटे बच्चे आकर ऐसी बात करते हैं तो बड़ी हंसी आती है, और ऊपर से ये कहते हैं फेक है, तो बड़ा अजीब सा लगता है जब ऐसी बातें मैं सुनता हूँ, बहुत ही अजीब लगता है। आप भी कभी मारण का प्रयोग ना करें। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जब तक आपकी जान पर ना बनाए तब तक आपको ये अस्त्र नहीं निकालना होता, मनाही है इसकी। अगर आप इस अस्त्र को पहले ही एक किसी ने एक चांटा मार दिया और निकाल के बैठ गए तो ये चीज़ें विफल हो जाती हैं, काम नहीं करती हैं। आपको समझना होगा, जब शक्तियाँ आपको मिलती हैं तो उनके साथ जिम्मेदारियाँ भी मिलती हैं, आपको उतना जिम्मेदार बनना पड़ेगा।
अब ये जो बचकानी सी बातें करके चली गई, इसको मैं क्या कहूँ? मतलब ये ऐसे सोचते हैं कि आ, कोई भी कर सकता है। मैं पहले ही बता दूं, मंत्र, तंत्र और यंत्र, ये तीनों चीज़ें ये हर एक के लिए नहीं बनी, ये गॉड गिफ्टेड होती हैं। सिद्धियाँ करनी पड़ती हैं, साधनाएं करनी पड़ती हैं, तपस्या करनी पड़ती है। तपस्या भी ऐसी होती है जिसमें कि हठी होकर हटना नहीं होता, हट अपना हट दिखाना होता है कि इसको मैं साध कर रहूँगा। और कोई चलता फिरता से एक आदमी आकर हमें ये समझाया जाता है कि ये ऐसे होगा, मतलब क्या कहें अब इसको। हमने जब तपस्या की है, सालों तपस्या करके जब हमें इसकी सिद्धियाँ मिली हैं, उसके बाद जाकर कुछ हो सकता है, तब भी नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक सिद्धि नहीं होगी, चाहे आप पूरा जीवन लगा दीजिए, आपका मंत्र काम करेगा ही नहीं। और कुछ लोग आते हैं कि बस जैसे उनको सब कुछ पता हो, बड़ा विचित्र सा लगता है कि क्या मतलब क्या उनकी मानसिकता रही होगी जब ऐसे क्वेश्चन वो करते हैं, ऐसे विचार उनके मन में आते हैं और सीधा मारण पे पहुंच जाते हैं। vashikaran कीजिए, आपका सहयोग करूंगा, शांतिकरण कीजिए, फ्री में सेवा करूंगा, लेकिन ये मारण क्या है? मारण तब करना चाहिए जब जान पर बनाई हो। सिर्फ खेलने के लिए ये चीज़ें नहीं है, ये वस्तुएं दिखावा नहीं है, ये एक गूढ़ रहस्य है जिसको इस धरती पर कुछ ही लोग जानते हैं, और जो जानते हैं वो जानते हैं कि इसको इस तरह से प्रयोग में नहीं लाना चाहिए। अब क्यों बोलते हैं कि हमेशा सच बोलना चाहिए, कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए? क्योंकि हमारा जो शरीर है, इस शरीर में इतने छोटे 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 अणु हैं जो सुनते हैं हर एक बात को। अगर आपकी एक बूंद की जो दशा है, अगर वो खुश है एक बूंद, तो आपका पूरा शरीर खुश रहेगा। आपके एक टिश्यू को अगर थोड़ा सा भी बुरा लग रहा है तो आप पूरी तरह से बुरे हो जाएंगे। मतलब कि आप सिर्फ एक हार्ड मास का पुतला नहीं है, आप एक पूरा सिस्टम है। अगर आपके किसी अंग में दर्द होता है तो पूरा शरीर उस दर्द को दूर करने के लिए अपना तापमान बढ़ा देता है। तो आप इन सब चीज़ों से हटकर सोचिए, थोड़ा ऊपर सोचिए कि किसी से द्वेष ना रखें, सच्चाई का साथ दें, सच बोलें। तो मैं आपको एक उदाहरण ही देता हूँ, आप आज से ही सच बोलना शुरू कीजिए।
और कभी भी चाहे कैसी भी मुसीबत आ जाए, आपको झूठ नहीं बोलना है। तो जब आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो <clears throat> आपके अंदर वो शक्तियाँ आ जाती हैं कि आप अगर झूठ ही बोल देंगे तो वो भी सच हो जाएगा, क्योंकि आपने कभी झूठ बोला ही नहीं। तो कुछ दिव्य शक्तियाँ ऐसी होती हैं जो कि आपको उस वक्त मिलती हैं जब आप <clears throat> पूर्ण रूप से एकदम पवित्र हो जाते हैं, एकदम निर्मल हो जाते हैं। तो अपने आप को पवित्र कीजिए, शक्तियाँ स्वतः ही आपके पास आ जाएंगी। सबसे पहले तो अपने विचारों पर कंट्रोल कीजिए, आपके विचार जो हैं वो शुद्ध होने चाहिए, या फिर अपने आप को शून्य कर लीजिए। आप जहाँ भी किसी भी प-, किसी भी वातावरण में जाएं, वहाँ पर आपको दुनिया से आपको परे चलना होगा। आप अगर एक भीड़ के कमरे में भी बैठे हैं तो भी आपका जो मस्तिष्क है वो एकदम शांत रहे, चाहे आसमान टूट के गिर जाए लेकिन फिर भी आप शांत रहें। एकाग्र चित्त होकर कहीं पर भी जाइए, कुछ भी कीजिए, उसमें अपना ध्यान पूरा लगाइए। उसके बाद तो जो भी ब्लॉकेज हैं वो सारे हट जाएंगे और आप एक ऐसी परम शक्ति को पा जाएंगे जो इस संसार में विरले ही किसी के पास होगी। अगर अधिक जानकारी चाहिए शक्तियों के बारे में तो कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस। धन्यवाद।